हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज हम लोग एक नया house plan लेके आए हैं जो हमारा वेस्ट फेसिंग का होगा, पश्चिम दिशा का, पश्चिम मुखी घर होने वाला है। जो हमारा रोड है वो पश्चिम दिशा में है और हमारा ये टोटल नौ सौ सत्तर स्क्वायर फीट का house plan है, जिसमें हमारा फ्रंट डायरेक्शन में उन्नीस फीट पाँच इंच है स्पेस, बाहर से बाहर तक, आउटर दीवार से आउटर दीवार तक उन्नीस फीट पाँच इंच है। और हमारा लंबाई जो है कितना है, पचास फीट है बाहर से बाहर का। तो टोटल हमारा इसमें नौ सौ सत्तर स्क्वायर फीट का ये house plan बनता है। इसमें हम लोग ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर, दो फ्लोर का हम लोग नक्शा अभी बनाए हुए हैं, तो उसको हम लोग देखेंगे। और इसका हम मेरे पास एक वीडियो है जो हम लोग लेआउट किए थे ग्राउंड पे, उसका भी वीडियो है, तो लास्ट में उसको भी हम लोग देखेंगे। तो दोस्तों चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हम लोग ये सुंदर सा एक house plan देखते हैं जो नौ सौ सत्तर स्क्वायर फीट का house plan है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग इसका प्लॉट इंटर दबा के हम लोग यहाँ पहुँच जाते हैं, जिससे कि हमारा प्रीवियस हम लोग इसको लोड करके रखे हुए हैं। प्रीव्यू में जाते हैं, यहाँ से हमारा अच्छे से प्लॉट दिखेगा कम्प्लीटली। तो सबसे पहले तो हमारा ये वेस्ट फेस है, जो हमारा ग्राउंड फ्लोर है, ये हमारा क्या है, रोड है। रोड के बाद सबसे पहले यहाँ से हम लोग एंट्री लेंगे, जो पार्किंग में एंट्री लेंगे। तो एक पार्किंग रखे हैं जो हमारा ग्यारह फीट नौ इंच का है, जो हमें वेस्ट डायरेक्शन और वेस्ट हो गया, इधर हमारा नॉर्थ है, इधर साउथ है, इस डायरेक्शन में हमारा ईस्ट है, ठीक है। तो साउथ एंड वेस्ट कॉर्नर पे हमारा क्या है, पार्किंग स्पेस है, जो ग्यारह फीट नौ इंच इंटू अठारह फीट दस इंच का है। बहुत बड़ा पार्किंग स्पेस है, हम लोग बड़ा गाड़ी भी इसमें आराम से रख सकते हैं। पार्किंग के जस्ट बगल में हम लोग स्टेयर रखे हुए हैं, जिससे क्या होगा कि अगर हम लोग स्टेयर को सेपरेट रखते हैं तो हम लोग का ग्राउंड फ्लोर जो है उसका गेट जो है इससे अटैच नहीं है, तो जो हमारा फर्स्ट फ्लोर पे रहेंगे आदमी उनको प्रॉब्लम नहीं होगी, और जो ग्राउंड फ्लोर पे रहेंगे उनके लिए एक सेपरेट गेट हम लोग डाले हुए हैं यहाँ पे। तो यहाँ से हमारा उसके बगल से मेरा स्टेयर है, जो देख सकते हैं तीन फीट छः इंच का यहाँ लैंडिंग है, और इस डायरेक्ट यहाँ पे हमारा लैंडिंग कितना है, तीन फीट का हम लोग लिए हैं। टोटल अंदर से अंदर मेरा क्या है, छः फीट पाँच इंच हम लोग स्टेयर के लिए जगह लिए हुए हैं, जिसमें हमारा राइजर जो होगा वो छः इंच का होगा और ट्रेड हम लोग दस इंच का लिए हुए हैं। ये हमारा स्टेयर का स्पेसिफिकेशन है।
यहाँ से हम लोग डी डोर से हम लोग फर्स्ट फ्लैट में इंटर हुए ग्राउंड फ्लोर पे। फ्लैट में इंटर होते ही हमारा डाइनिंग एंड ड्राइंग है, जिसका स्पेस हमारा है ग्यारह फीट दो इंच इंटू सात फीट है। जगह कम होने के कारण ये जो हमारा है ये सिर्फ सात फीट ही जगह मिल पा रहा है। इस डायरेक्शन में हमारा कितना है ग्यारह फीट दो इंच। और यहाँ पे इस कॉर्नर पे हमारा एक डब्लू साइज का विंडो हम लोग प्रोवाइड किए हैं। ड्राइंग रूम से ही अटैच हमारा बाथ टॉयलेट है, लेट प्लस बाथ दोनों अटैच है, जो हमारा चार फीट इंटू सात फीट का है। और इसमें हमारा डी थ्री डोर है। यहाँ पे डब्लू टू हम लोग विंडो प्रोवाइड किए हैं या वेंटिलेशन। और हम लोग जस्ट उसके बगल में डक्ट छोड़े हुए हैं जो सात फीट इंटू तीन फीट का है। इस डायरेक्शन में हमारा सात फीट है, यहाँ हमारा तीन फीट है। एक हम लोग डक्ट छोड़े हैं जिससे क्या हमको वेंटिलेशन में हमें प्रॉब्लम नहीं हो, क्योंकि ये शहर का नक्शा है तो इसमें क्या होता है, कोई भी मैक्सिमम अपने ज़मीन में आपको वेंटिलेशन देना होता है, क्योंकि हर साइड से घर बना हुआ होता है, तीनों साइड से। तो वेंटिलेशन को के लिए जगह आपको खुद के स्पेस में छोड़ना होता है। इसीलिए हम लोग यहाँ डक्ट एक छोड़े हुए हैं, जिससे क्या होगा कि तीन जगह का वेंटिलेशन हमारा हो जाएगा। टॉयलेट का हो रहा है, यहाँ से हम लोग बेडरूम का दिए हुए हैं खिड़की, और यहाँ से हम लोग स्टेयर के पास भी एक खिड़की छोड़ दिए हुए, तीन साइड से हमारा खिड़की छूट जाएगा। उसके बाद हम लोग यहाँ ड्राइंग डाइनिंग के बाद यहाँ छः फीट दो इंच का पैसेज है। उसके बाद फर्स्ट डी वन डोर से हम लोग फर्स्ट रूम में इंटर होंगे, जो हमारा बारह फीट दस इंच का है, जिस जो बारह फीट दस इंच एक सफिशिएंट और बड़ा रूम होता है, जिसमें हम लोग आराम से सारा चीज़ आ जाएगा हमारा रूम का। इस डायरेक्शन में मेरा बारह फीट है और इस डायरेक्शन में हमारा दस फीट है। ये बेडरूम है, ये complete two B H K का प्लान है हमारा ग्राउंड फ्लोर पे। इधर देख सकते हैं डी वन है डोर से हम बेडरूम सेकंड बेडरूम में आएंगे, जो हमारा बारह फीट दस इंच का सेम है। उसके बाद हमारा पीछे साइड बरांडा दिए हुए हैं जो ईस्ट डायरेक्शन में, ईस्ट कॉर्नर पे हमारा बरांडा है जो दो फीट छः इंच का, और डी थ्री डोर डाले हुए हैं इसमें। यहाँ से हम लोग बरांडा में पहुँच जाएंगे जो हमारा इस रूम से बेडरूम से अटैच है। और इस बेडरूम के जस्ट बगल में हमारा साउथ एंड ईस्ट कॉर्नर जो अग्नि कोना होता है, वहाँ पे हम लोग क्या दिए हुए हैं, किचन दिए हुए हैं, जो हमारा छः फीट दो इंच इंटू आठ फीट छः इंच का है, जो बहुत बड़ा किचन होता है। ठीक है, तो ये हमारा ग्राउंड फ्लोर का प्लान था जो टू बी एच के का कंप्लीट बना हुआ था, प्लस एक पार्किंग है जो हमारा बहुत बड़ा साइज है, ग्यारह फीट नौ इंच इंटू अट्ठारह फीट दस इंच का। अब हम लोग फर्स्ट फ्लोर का प्लान देखेंगे।
यहीं पे हमारा फर्स्ट फ्लोर का भी प्लान है, इसका देखते हैं। अगर दोस्तों चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें। अब हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट फ्लोर का प्लान देखेंगे। तो पहले हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं फर्स्ट फ्लोर के प्लान को। ये हमारा फर्स्ट फ्लोर का प्लान है, जिसमें हम लोग टू रूम का नीचे प्लान था और फर्स्ट फ्लोर पे हमारा थ्री रूम का प्लान बन जाता है। तो यहाँ जो स्पेस हमारा स्टेयर था, स्टेयर से फ्लैट टू में हम लोग इंटर करेंगे जो फर्स्ट फ्लोर पे होगा। उसमें जो हमारा नीचे पार्किंग था उस एरिए को हम लोग एक यहाँ बेडरूम और बालकनी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये हमारा बेडरूम है, यहाँ से फ्लैट में हम लोग इंटर करेंगे फर्स्ट फ्लोर के। उसके बाद हम लोग ड्राइंग प्लस डाइनिंग में पहुँचेंगे, जो हमारा ग्यारह फीट दो इंच इंटू ग्यारह फीट का हमारा बड़ा सा एक ड्राइंग प्लस डाइनिंग हो जाएगा। उसके बाद डी वन डोर से हम लोग इसमें इंटर करेंगे बेडरूम में, जो ग्यारह फीट नौ इंच इंटू दस फीट का हमारा ये बेडरूम है। बेडरूम से सटा हुआ बालकनी है जो नौ फीट तीन इंच इंटू चार फीट पाँच इंच का बहुत बड़ा साइज ये बालकनी का है। इस डायरेक्शन में हमारा चार फीट पाँच इंच है, इस डायरेक्शन में हमारा नौ फीट तीन इंच का ये हमारा बालकनी बन जाता है। डी थ्री डोर यहाँ दिए हुए हैं और डब्लू विंडो प्रोवाइड किए हुए हैं, ठीक है। यहाँ से हम लोग डी थ्री से हम लोग डी थ्री डोर से ही एक टॉयलेट हम लोग प्रोवाइड किए जो नौ फीट चार इंच इंटू चार फीट का हमारा यहाँ पे एक टॉयलेट प्रोवाइड किए, जो हमारा इस रूम से बेडरूम से अटैच टॉयलेट है। उसके बाद ड्राइंग हॉल के बाद सिमिलरली जैसे जिस तरीके से हमारा नीचे था कि जस्ट एक टॉयलेट था चार फीट सात चार फीट इंटू सात फीट का, सिमिलरली उसी तरीके से हमारा फर्स्ट फ्लोर पे भी है और जस्ट बगल में एक डक्ट है सात फीट इंटू तीन फीट का। उसके बाद हमारा यहाँ से छः फीट दो इंच का पैसेज है। यहाँ फर्स्ट बेडरूम है जो बारह फीट इंटू दस फीट का है और ये थर्ड बेडरूम ये हमारा हो जाएगा। फर्स्ट यहाँ था, सेकंड ये हो गया, ये हमारा थर्ड बेडरूम हो जाएगा जो बारह फीट इंटू दस फीट का होगा। बारह फीट हमारा इस डायरेक्शन में जगह है, इस डायरेक्शन में हमारा दस फीट जगह है। बगल में किचन है सेम साइज का, जिस साइज का नीचे हमारा किचन था, कितना है छः फीट दो इंच इंटू आठ फीट छः इंच का। बारांडा नीचे हमारा दो फीट छः इंच का था, इसको हम लोग फर्स्ट फ्लोर पे बालकनी बन जाएगा ये हमारा दो फीट छः इंच का। तो ये एक three B H K complete house plan था जो नौ सौ सत्तर स्क्वायर फीट में बना हुआ है। इसका हम लोग लेआउट जिस दिन हम लोग किए थे उसका भी वीडियो एक छोटा सा तीस सेकंड का है, उसको लेआउट वीडियो हम देखते हैं।
ये देखिए सारा ये पिलर का दाग दिया हुआ है जो हम लोग लेआउट किए हैं। ये दो ईटा डाला हुआ है क्योंकि नौ into nine into nine size का हम लोग पिलर प्रोवाइड कर रहे हैं। और बीच में हमारा चार पिलर है जो नौ इंटू पंद्रह साइज का है। ये देखिए नाइन इंटू नाइन साइज का हमारा पिलर है, इसका हम लोग मार्किंग पूरा प्लॉट में कर रखे हुए हैं लेआउट करके। दोस्तों आज हम लोगों ने नौ सौ सत्तर स्क्वायर फीट का house plan देखा, जिसमें हम लोग ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर दोनों का हम लोग प्लान देखे। ग्राउंड फ्लोर पे हमारा टू बी एच के का house plan था और फर्स्ट फ्लोर पे हमारा थ्री बी एच के का house plan था। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को Like करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करें। इस चैनल पे इसी तरह के कंटेंट आते रहेंगे समय समय पर, हर एक से दो दिन में नया वीडियो आता रहेगा Civil engineering से रिलेटेड। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।